नमस्कार जन भावले टाइम्स में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ ही मानशी पाले वंडे वर्ड कप में टीम इंडिया का प्रदर्शन काफी बढ़िया चल रहा है अब तक टीम एक भी मैच नहीं हारी है लेकिन इस दोरान स्टार बल्लिबाज विराट कोली भी पूरी तरह से फॉर्म में नजर आ रहे हैं फॉर्म भी ऐसा कि अब वो जल ही सचिन तैंदुलकर के वर्ड रिकॉर्ड के बराबरी करने की देहलीस पर खड़े है जी हाँ विराट ने 19 अक्टुबर को पूरे में बागनरेश के खिलाब नाबाद 103 रण की पारी खिलकर अपना 48 वर्ड शतक लगाया और अब तैंदुलकर के वर्ड रिकॉर्ड के बराबरी करने से सिर्फ एक शतक दूर है भारत के स्टार बलिबाज विराट कोली ने कहा कि अगर हम क्रिकेट के बारे में बात करें तो मैंने कभी इतना सब कुछ हासिल करने के बारे में नहीं सोचा था जैसे क्या मीरा करियर कहा है और भगवार ने ऐसा करियर और प्रदर्शन का अर्शिब बात दिया मैंने हमेशा सपना देखा था कि मैं ऐसा करूँगा लेकिन मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था कि चीजे इस तरह से आगे बढ़ेंगी कोई भी इन चीजों की योजना नहीं बना सकता है कि आपका सफर कैसा रहेगा और आपके सामने कैसी चीजे होंगी विराट कोली ने कहा मैंने कभी नहीं सोचा कि इन 12 सालों में मैं इतना शतक और इतने रन बनाऊंगा लेकिन ये इतना असान भी नहीं क्योंकि मुझे इसके लिए अपने अनुशाशन और जीवन सैली में काफी बदलाब करना पड़ा ऐसे इसलिए क्योंकि अपने करियर में एक समय मैंने ऐसा भी पाया कि मैं पिछल रहा हूँ जिसके बाद मैंने खुद में काफी बदला पिए मतादिकी विराट कोली का बला ICC World Cup 2023 में जम कर बोल रहा है कि कोली ने ICC World Cup में अब तक 6 मैच खेले हैं विराट ने टूनमेंट का अगाज ऑस्टेलिय के खिलाप 85 round की शांदर पारी खेल कर किया था इसके बदद अफगानिस्तान के खिलाप भी विराट ने अर्द शतक जवा था बागलादेश के खिलाफ कोली के बल्ले से शत्रकिया पारी निकली थी जब कि न्यूजिलेंड के गैन बाजों की भी विराध कोली ने खूब दुनाई की थी वहीं उन्होंने 95 रन की दमदार पारी खेली थी कोली 6 मैचों में अब तक 354 रन बना चुके है फिलाल इस खबर पर आपकी क्या रहा है हमें कवेंच बॉक ते जरूर बताईएगा और ऐसी खबरों के लिए आप देखते रहिए जनभावना टाइस